सूरज की तरह चमकना चाहते हो तो सूरज की तरह जलना भी होगा सपने वो नहीं जो नीद में देखते हैं, सपने वो हैं जो नीद ही ना आने दें ये कहना है दुनिया के महान वैज्ञानिक डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम का तो आज की इस वीडियो में हम दुनिया के इस महान वैज्ञानिक के बारे में थोड़ा कुछ जानने और बहुत कुछ सीखने की कोशिश करते हैं 15 अक्तूबर 1931 को तमिल नाडु के रामेश्वरम में एक मुसलिम अंसार परिवार में जैनुलाबदीन के घर एक बेटे का जन्म हुआ इनके पिता जैनुलाबदीन एक गरीब परिवार से आते थे और वे पेशे से एक नाविक थे इनका परिवार बड़ा था ये दस भाई बहन थे जिन में पांच भाई और पांच बहने थी डॉक्टर एपीजे अबदुलकलाम का बचपन गरीब होने के कारड बहुत परिशानियों में बीता गरीब होने के कारण इन्हें बच्पन में ही अखबार बेचने का काम करना पड़ा लेकिन सीखने और आगे बढ़ने का शौक ऐसा था कि जब ये अखबार बेचने के लिए जाते थे तो रास्ते में ही अखबार को पढ़ जाया करते थे गरीबी इतनी थी कि पढ़ाई के लिए भी पैसे इनके पास नहीं होते थे लेकिन इनके घर से कुछ दूरी पर एक टीचर थे जो सुबे में चार बजे उठकर जो बच्चे नहा कराते थे उनको एक घंटे फ्री में पढ़ाया करते थे डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम को पढ़ने और सीखने का ऐसा सौग था कि सर्त के मताबिक ये चार बजे उठकर नहा करके उनके यहां पढ़ने के लिए जाया करते थे यहां पर हम आपको याद दिलाना चाहेंगे दुनिया के एक और महान वैग्यानिक माइकल फैराडे की जो की एक गरीब परिवार से आते थे जो बच्पन में जिल्द साजी का काम करते थे और जिस किताब पर वो जिल्द साजी करते थे उस किताब को पढ़ जाया करते थे डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम जब प्रारंभिक सिक्षा ले रहे थे तो इनके एक टीचर थे शिवा शुब्रमन्यम अयर जो क्लास में ये समझाने की कोशिश कर रहे थे कि चिडिया कैसे उड़ती हैं जब सही तरीके से बच्चों की समझ में नहीं आया तो वो समुद्र के किनारे उन्हें उड़ती हुई चिडिया दिखाने के लिए ले गए और वहाँ पर वो समझाने लगे कि ये चिडिया आसमान में कैसे उड़ रही हैं लेकिन डाक्टर एपीजे अब्दुलकलाम वहीं पर सपना देखते हैं बुलंदी पर पहुँचने का जब डाक्टर एपीजे अब्दुलकलाम क्लास फिफ्ट में पढ़ रहे थे तो ये पहली बेंच पर बैठे हुए थे ये देखकर एक टीचर को बहुत गुसा आया और इन्हें कलास की पिछली बेंच पर जाकर बैठने को कहा और ये कहा एक मुसलिम एक ब्रह्मन के साथ कैसे बैठ सकता है लेकिन एक बैज्ञानिक में ये क्वालिटी होती है कि उसे अपने लक्ष तक पहुचने से कोई नहीं रोक सकता मद्रास इंस्ट्यूट आफ टेकनोलोजी से एरोनाटिकल इंजीनेरिंग की डिगरी लेने के बाद इंडियन एयर फोर्स में सेलेक्शन के लिए इंटर्वियू देने देरा दोन गए जिसमें 25 कंडिडेट थे और सीटें आठ थी और वहाँ पर इनकी नवी रैंक थी और इनका सेलेक्शन नहीं हुआ लेकिन ये हार मानने वाले नहीं थे 1958 में इन्होंने डियार डियों को जॉइन किया जिसके बाद इन्हें विक्रम सारा भाई और प्रोफेसर सतीज धवन के साथ काम करने का मौका मिला लेकिन कठनाईयां कभी भी पीछा नहीं छोड़ती है सपने उचे थे लक्ष बड़ा था लेकिन संसाधन सीमित थे संसाधन इतने सीमित थे कि थुम्बा गाउं के पुराने चर्च को वर्कशॉप बनाना पड़ा और एक घर को ही ओफिस बनाना पड़ा जब मिजाईल के पार्ट को तयार किया गया तो उसे ले जाने के लिए बहिकल नहीं थे यानि गाडिया नहीं थी तो वर्कशॉप से उसको बैलगाडी और साइकिल की मदद से ले जाया गया और जब 21 नवंबर 1963 को अब परिछड किया गया तो उसमें सफलता नहीं मिली और जब असफलताएं हाथ लगती रही सफलता नहीं मिली तो मीडिया के लोगों ने भी इनको घेरना शुरू किया और कहा गया कि इसरों के द्वारा ये सब पैसों की बरबादी की जा रही है अब बारी थी कलाम को मीडिया के सामने जवाब देने की इंटर्व्यू देने की उस वक्त इसरों के चेयर्मैन हुआ करते थे प्रोफेसर सतीज धवन उन्हों ने इन सारे फेलियर की जिम्मेदारी खुद ली और अपनी टीम को मोटिवेशन से भरा तो कहा जा सकता है कि जब बास प्रोफेसर सतीज धवन हो तो मीजाईल मैन एपी जे अब्दुल कलाम पैदा होते हैं सन 1970 से 1990 के बीच PSLV और SLV लॉंचर वहिकल की सहायता से पिर्थवी और अगनी जैसे मीजाईल का सफल परिक्षड किया गया उनके इनी कार्णियों के लिए सन 1981 में पदम भूसर और 1990 में पदम विभूसर से सम्मानित किया गया और उसके बाद उन्हें एक बड़े प्रोजेक्ट यानि की पोखरन टू की कमान सौपी गई इस प्रोजेक्ट का सबसे बड़ा काम था दुनिया के पावरफुल देशों की नजर से इस प्रोजेक्ट को बचाना क्योंकि पूरी दुनिया भारत के इस परमाड प्रोजेक्ट को रोकना चाहती थी इसलिए ये काम बहुत गुप्त तरीके से किया गया और भारत के इंजीनियर्स आर्मी की ड्रेस बहन करके पोखरन में इस काम को अंजाम देते नजर आए इस प्रोजेक्ट को दुनिया की नजर से बचाना बड़ा काम था आपको मैंने इसलिए कहा क्योंकि भारत 1974 में ततकालीन परधान मंत्री इंद्रा गांधी के समय पर इसमाइलिंग बुद्धा यानि की पोखरन वन के नाम से नुकलियर टेकनोलोजी का सफल परिछड कर चुका था बस रह गया था उस नुकलियर टेकनोलोजी को एटॉमिक वेपन्स का रूप देना जिसे भारत ने सन 1998 में सफलता पूरवक हासिल कर लिया 1998 में भारत ततकालीन परधान मंत्री अटल बिहारी बाचपेई के समय पर दुनिया के परमाड़ संपन्न देशों की स्रेडी में छठे नंबर पर आ गया इस महान और अदुतिय कार के लिए डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को 1997 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया सन 2001 में भारत के ततकालीन परधान मंत्री अटल विहारी बाचपेई का कॉल डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के लिए गया और परधान मंत्री ने डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम से बात की और उनको भारत के राष्टपती का कार्रिभार सभालने के लिए कहा डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने कुछ घंटों का समय मांगा और उसके बाद ये जिम्मेदारी सुविकार कर ली साल 2002 से 2007 तक उन्होंने राष्टपती पद की जिम्मेदारी सभाली इमानदारी इतनी थी कि अपने बड़े भाई को हज के लिए जब भी भेजा तो राष्टपती रहते हुए भी अपने खर्च पर भेजा और जब अपने परिवार को अजमेद शरीफ की दरगाह के लिए भेजा तब भी अपने ही खर्च से भेजा राष्टपती कोज से कोई भी पैसान नहीं लिया और जन्ता की सेवा इस तरह की कि उन्हें जन्ता का राष्टपती कहा जाने लगा उन्हें कई सारी अच्छी किताबें भी लिखी जिनमें Ignited Mind, Wings of Fire और India 2020 है इनमें Wings of Fire जिवनी से रिलेटेड है और India 2020 तक भारत को विक्सित देश बनाने के बारे में है वो चाहते थे दुनिया उन्हें एक टीचर के रूप में याद रखे क्योंकि उन्हें पढ़ाने का बहुत ही जादा शौक था और 27 जुलाई 2015 को हार्ट अटेक के कारण जब वो इस दुनिया को अलविदा कहे उस वक्त भी सिलॉंग के Indian Institute of Management में टीचिंग कर रहे थे इस महान वैज्ञानिक के जीवन के कौन से भाग ने आपको सबसे ज़्यादा प्रभावित किया आप हमें कमेंट करके बताएंगे जै हिंद